हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करते हैं अच्छे होंगे। ठीक है, तो अब हम लोग बात करेंगे एक नए कॉन्टिनेंट की और उसका नाम है अंटार्कटिका। तो अंटार्कटिका की हम लोग बात करते हैं। अंटार्कटिका कॉन्टिनेंट, अंटार्कटिका महाद्वीप। दोस्तों अंटार्कटिका महाद्वीप की अगर हम बारे में बात करें तो बहुत खास चीजें हैं, थोड़ा सा ध्यान दीजिए। अंटार्कटिका महाद्वीप जो है ये विश्व का विश्व का पांचवा विश्व का पांचवा सबसे बड़ा महाद्वीप, विश्व का पांचवा सबसे बड़ा महाद्वीप है। पांचवें नंबर पे आता है, फिफ्थ पे, याद रखिएगा। और पूरी तरीके से ये मानव रहित है, पूर्णतः मानव रहित, मानव रहित क्षेत्र है। मानव रहित का मतलब होता है जहां पर मानव ना हो, मानव सहित और मानव रहित। मानव सहित का मतलब जहां आदमी हो और मानव रहित जहां पर आदमी ना हो। यानी दुनिया का इकलौता ऐसा महाद्वीप है अंटार्कटिका जहां पर कोई इंसान नहीं रहता, बेसिकली नहीं रहता। लेकिन वैज्ञानिक प्रयोग करते हैं, ऐसा नहीं कि वैज्ञानिक प्रयोग नहीं करते, वैज्ञानिकों ने प्रयोग करने के लिए वो क्षेत्र चुना है और वहां से वो लोग परीक्षण प्रयोग करते रहते हैं। ठीक है, विज्ञान के क्षेत्र में अभूतपूर्व योगदान देते रहते हैं वैज्ञानिक वहां से। और लेकिन यहाँ पर कोई मानव आबादी नहीं है क्योंकि टेम्परेचर बहुत कम है, माइनस में है। और जीरो डिग्री पर आपको पता है कि पानी जो होता है वो आइस में कन्वर्ट हो जाता है। लेकिन यहाँ पर टेम्परेचर अगर माइनस में होगा, माइनस का मतलब समझ रहे हैं, आइस ही आइस होगी, तो आइस में बहुत ज्यादा ठंडक में रह पाना हमारी ह्यूमन बॉडी के लिए अनुकूल नहीं परिस्थितियां होंगी वो, और हम लोग वैसी स्थिति में सरवाइव नहीं कर पाएंगे। तो ये मानव रहित क्षेत्र है। अब आप सोच रहे होंगे अंटार्कटिका है कहाँ, तो आपने देखा होगा कि ये हमारी पृथ्वी है और हमारी पृथ्वी पर यहां पर यह है नॉर्थ पोल, नॉर्थ पोल उत्तरी ध्रुव, और ये है साउथ पोल, दक्षिणी ध्रुव। और इसी दक्षिणी ध्रुव के चारों तरफ यहाँ पर ये है अंटार्कटिका। अंटार्कटिका महाद्वीप कहाँ पे है? पृथ्वी के साउथ पोल यानी दक्षिणी ध्रुव के चारों तरफ है। यह दक्षिणी ध्रुव के चारों तरफ है, लिख सकते हैं आप। साउथ पोल यानी दक्षिणी ध्रुव के चारों तरफ फैला है। यहाँ पर टेम्परेचर माइनस में होगा तो क्या होगा? आइस होगी। यहाँ पर बर्फ की परत बहुत मोटी है, बर्फ की परत बहुत मोटी है, बहुत मोटी लेयर है यहाँ पे साउथ पोल पे, ठीक है। और यहाँ पर दक्षिणी गोलार्ध में स्थित, समझ लीजिए आप, दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। दक्षिणी गोलार्ध में कहाँ पे, किस गोलार्ध में है? सदर्न हेमिस्फीयर में है, दक्षिणी गोलार्ध में है, दक्षिणी गोलार्ध में। अब ठंडक इतनी ज्यादा है कि पानी भी जम जाएगा, आसपास का जो एरिया होगा, आर्कटिक सागर होगा, वहां पर पानी पूरा जमा हुआ होगा, ठीक है। शीत कटिबंध है, वैसे भी यहाँ पे फ्रिज जोन है तो सब कुछ जमा ही होगा, टेम्परेचर माइनस में होगा। दक्षिणी गोलार्ध में है, दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है, मौजूद है, सिचुएटेड है। यह साउथ अमेरिका से 960 किलोमीटर दूर है। अगर इसकी हम दूरी की बात करें, दूरी में साउथ अमेरिका से, साउथ अमेरिका से 960 किलोमीटर दूर है। कितना? साउथ अमेरिका से दूरी में साउथ अमेरिका से 960 किलोमीटर इसकी दूरी है। अगर हम ऑस्ट्रेलिया से बात करें तो 2700 किलोमीटर दूरी है इसकी।
ऑस्ट्रेलिया से 2700 किलोमीटर दूरी है। अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग जगहों से अलग अलग दूरी है। अफ्रीका से 4000 किलोमीटर की दूरी है। अफ्रीका से 4000 किलोमीटर की दूरी है, ठीक है। यह पूरी तरीके से, या जो ऑस्ट्रेलिया की अंटार्कटिका की हम बात कर रहे हैं, या अंटार्कटिक महासागर से घिरा है, याद रखिएगा, अंटार्कटिक महासागर से कवरअप है, घिरा है, ठीक है। जैसे आप जानते हैं कि यहाँ पर अगर हम पूरी अर्थ को दो इक्वली पार्ट में डिवाइड कर दें तो ऊपर का जो आधा गोला है, इसके ऊपर वाला वो है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर या उत्तरी गोलार्ध, और नीचे वाला आधा गोला है सदर्न हेमिस्फीयर या दक्षिणी गोलार्ध। तो ये दक्षिणी गोलार्ध में है। फिर हमने बोला आर्कटिक महासागर से घिरा है, तो आर्कटिक महासागर कहाँ है? ऊपर, जैसे हमने यहाँ पर बताया आपको, हमारी पृथ्वी अपनी एक्सिस पर 23 एंड हाफ डिग्री टिल्ट है, यानी साढ़े तेईस डिग्री पर झुकी है, और साढ़े तेईस डिग्री पर झुकी होने का मतलब कर्क रेखा और मकर रेखा का निर्माण होना। तो जब साढ़े तेईस डिग्री पर टिल्ट होगी तो साढ़े तेईस पर ऊपर कर्क रेखा बनेगी, इसके ऊपर साढ़े तेईस पर ये जीरो डिग्री है, ये है जीरो डिग्री, और इसके ऊपर जो साढ़े तेईस बनेगी ये है कर्क रेखा, तेईस सही एक बटा दो डिग्री, और नीचे जो साढ़े तेईस बनेगी ये मकर रेखा है, तेईस सही एक बटा दो डिग्री, ये कर्क रेखा, ये वाली जीरो डिग्री भूमध्य रेखा, और ये वाली मकर रेखा साढ़े तेईस मकर रेखा, ठीक है। और हमारी पृथ्वी टिल्ट है, इसीलिए ऊपर भाई ऐसे टिल्ट है, ऐसे ये सरफेस हो गई, ये एक्सिस हो गई, तो ये राइट एंगल ट्रायंगल होता। लेकिन हमारी जो अर्थ है वो अपनी एक्सिस से 23 एंड हाफ डिग्री टिल्ट है, तो ये 23 एंड हाफ है, ये वाला एंगल है 23 एंड हाफ डिग्री, इसीलिए 23 एंड हाफ पर कर्क रेखा और 23 एंड हाफ पर मकर रेखा बनती है। लेकिन ये वाला एंगल भी तो बचेगा, और ये दोनों मिलकर 90 डिग्री बनाएंगे, ये साढ़े तेईस और ये वाला बचेगा 66 एंड हाफ, ये दोनों मिलकर ऐड हो जाएंगे तो भी तो 90 डिग्री बनेगा। तो यहाँ पर साढ़े छाछठ डिग्री का भी रोल है, ये वाला जो साढ़े छाछठ डिग्री है, छाछठ सही एक बटा दो डिग्री, इसको बोलते हैं आर्कटिक वृत्त।
आर्कटिक वृत्त, वृत्त को इंग्लिश में सर्कल कहते हैं, आर्कटिक सर्कल। और अगर साढ़े छाछठ डिग्री की यहाँ की बात करें तो इसका नाम है अंटार्कटिक, यहाँ लिख दे रहे हैं अंटार्कटिक सर्कल, अंटार्कटिक वृत्त, अंटार्कटिक वृत्त। और इसी अंटार्कटिक वृत्त पर जो पानी होगा उसको हम बोलेंगे अंटार्कटिक महासागर, ये चीज याद रखिएगा। और जो आर्कटिक वृत्त के आसपास पानी होगा, वाटर बॉडी होगी, उसको हम बोलेंगे, जहाँ पर जो नाम होता है वही नाम होता है महासागर का, तो आर्कटिक सागर बोलेंगे। आर्कटिक सागर कितने डिग्री पर है? साढ़े छाछठ डिग्री के आसपास का जो पानी होगा वो आर्कटिक सागर कहलाएगा। लेकिन कौन सा? ऊपर उत्तर में, यानी नॉर्थ लैटिट्यूड। और अगर 66 and half degree south latitude है, ये 66 एंड हाफ डिग्री है, तो ये अगर साउथ लैटिट्यूड की बात करेंगे तो फिर कौन सा हो जाएगा? अंटार्कटिक सर्कल, जिससे संबंधित है अंटार्कटिका, उसी के नीचे अंटार्कटिका है। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। <clears throat> यह प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर से ये पानी बना हुआ है, याद रखना। ये किससे किससे बना है? ये वाला प्रशांत महासागर, प्रशांत महासागर, पैसिफिक ओशन प्लस अटलांटिक महासागर, प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर से मिलकर कौन सा सागर बनता है? अंटार्कटिक महासागर। ये चीज बनती है, तो थोड़ा ध्यान रखेंगे, ये सब बहुत फेमस चीजें हैं, ठीक है। अब थोड़ा सा और फैक्चुअल की बात करते हैं। तो यहाँ पर जो अंटार्कटिका है, अंटार्कटिका का 95% भाग बर्फ से ढका है। अब आप सोचिए, पंचानवे प्रतिशत आउट ऑफ 100% में 95% कवर है किससे? बर्फ से ढका है, ठीक है, पूरा बर्फ से संबंधित है, ढका हुआ है। यह सभी महाद्वीपों में सबसे ज्यादा ऊंचाई पर स्थित है, लगभग 6000 फीट। इसकी अगर हम हाइट की बात करें सिक्स थाउज़ेंड फीट। इसकी हाइट है 6000 फीट की। 6000 फीट बहुत होता है। जो अंटार्कटिका का कुल क्षेत्रफल का हमने बताया 95 परसेंट जो है ये बर्फ़ से ढका है। बर्फ़ यानी हिम हिम की चादरों से ढका हुआ है, ठीक है। इसका अधिकांश क्षेत्र पर्वतों से घिरा है, याद रखिएगा, अधिकांश भाग अधिकांश भाग पर्वतों से ढका है। ढका है या घिरा है? घिरा है, पर्वतों से घिरा है, ठीक है, पर्वतों से घिरा है। आप सोचिए पर्वतों से घिरा हो, घिरा होगा तो ज़ाहिर सी बात है ऊबड़ खाबड़ होगा, और इसीलिए ऊबड़ खाबड़ है, पहाड़ों की वजह से ऊबड़ खाबड़ है, मतलब ऊँचा नीचा है। जैसे जमीन होती है ऊबड़ खाबड़, जैसे पथरीली जमीन हो, जैसे खड़ंजा होता है, एक डामर रोड होती है जिसमें डामर बिछाया जाता है, और एक होती है जिसमें ईंटें अधे लगा दिए जाते हैं, वो खड़ंजा होती है। यानी ऐसी रोड जो बहुत बेकार है, ऊबड़ खाबड़ है, बनी नहीं अच्छे से, तो वही वही वाला ऊबड़ खाबड़ है, ठीक है। याद रखिएगा इन सब चीजों को, ये सब बहुत बेहद इंपॉर्टेंट चीजें हैं। अगर हम इसके आगे बात करें तो इसकी प्रमुख जो पर्वत श्रेणी है वो ट्रांस अंटार्कटिका है। इसकी प्रमुख चोटी का नाम, प्रमुख चोटी का नाम ट्रांस अंटार्कटिका है, ट्रांस अंटार्कटिका है, इसकी चोटी का नाम है ट्रांस अंटार्कटिका, जो पूरे महादेश को या महाद्वीप को लगभग दो बराबर बराबर भागों में बांटती है, है जो अंटार्कटिका को, ये सब इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो अंटार्कटिका कॉन्टिनेंट को लगभग दो बराबर बराबर भागों में विभाजित करती है। विभाजन माने डिवाइडेशन, डिवाइड करना, विभाजित करती है, सेपरेट करती, अलग करती। ठीक है, तो याद रखिएगा ये भी इंपॉर्टेंट चीज हो गई, दो बराबर भागों में बात कर, विभाजित करती है। इसके तटीय भागों में एल्सवर्थ पर्वत श्रेणी है। एल्सवर्थ तटीय भाग में एल्सवर्थ, एल्सवर्थ पर्वत श्रेणी, एल्सवर्थ पर्वत श्रेणी है जो अंटार्कटिका की सर्वोच्च चोटी विंसन मैसिफ, जो अंटार्कटिका की सर्वोच्च माने हाईएस्ट, हाईएस्ट चोटी माने पीक, हाईएस्ट पीक सबसे सर्वोच्च चोटी भी कह सकते हो, सबसे ऊँची चोटी, सर्वोच्च चोटी, सर्वोच्च चोटी या हाईएस्ट पीक, इसका नाम है विंसन मैसिफ। क्या नाम है इसका? सर्वोच्च चोटी का नाम विंसन, विंसन मैसिफ, सर्वोच्च चोटी विंसन मैसिफ। इसकी जो ऊंचाई है वो 5140 मीटर है, 5140 मीटर ऊंचाई इसकी, विंसन मैसिफ की ऊंचाई 5140 मीटर के आसपास है। ठीक है, और यहां पर एक एक्टिव वोल्केनो है जिसका नाम है माउंट एरेबस, एक सक्रिय ज्वालामुखी, इंपॉर्टेंट बहुत ज्यादा है, सक्रिय ज्वालामुखी माउंट एरेबस है।
एरेबस पर्वत है जो वॉल्केनिक आइलैंड है, ज्वालामुखी से बना हुआ है। तो ये सब कुछ यहाँ पर मौजूद है, पाया जाता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा फ़ेमस है, ठीक है। कुछ और चीज़ों के बारे में हम लोग बात कर लें तो यह एकमात्र ऐसा है, हमने जो बताया कि यह एकमात्र ऐसा कॉन्टिनेंट है जो एकदम मानव रहित है, यानी यहाँ पर कोई आदमी नहीं रहता, इंसान नहीं रहता, मानव रहित क्षेत्र है, ठीक है। यह एक वैज्ञानिक प्रयोगधर्मी क्षेत्र है, याद रखिएगा, वैज्ञानिक प्रयोगधर्मी, वैज्ञानिक प्रयोगधर्मी क्षेत्र है। प्रयोगधर्मी का मतलब होता है जहाँ पर वैज्ञानिक प्रयोग करें, ठीक है, प्रयोगधर्मी क्षेत्र है, इसीलिए इसका एक नाम पड़ा है, क्षेत्र है, इसीलिए इसे विज्ञान का महादेश भी कहते हैं, विज्ञान का महादेश भी कहा जाता है। मानव रहित का दर्जा मिला हुआ है, विज्ञान का महादेश का भी दर्जा मिला हुआ है, ये भी नाम इंपॉर्टेंट है। विज्ञान का महादेश किसे कहते हैं? अंटार्कटिका को कहते हैं, ठीक है। ऐसा कौन सा कॉन्टिनेंट है जो मानव रहित है? मानव रहित कौन सा है? अंटार्कटिका है। एक नाम और आता है, ऐसा क्षेत्र बताइए जो सफेद रेगिस्तान कहलाता है, सफेद व्हाइट डेजर्ट भी कहलाता है, इसी को हम व्हाइट डेजर्ट यानी श्वेत रेगिस्तान कहते हैं। रेगिस्तान यानी मरुस्थल, श्वेत रेगिस्तान भी कहा जाता है, श्वेत रेगिस्तान भी कहा जाता है, व्हाइट डेजर्ट कहते हैं, याद रखिएगा। यहाँ पर बहुत सारे खनिज पाए जाते हैं, खनिज। अब अगर हम खनिजों की बात करें, खनिज, तो इन खनिजों में, खनिजों की अगर हम बात करें तो इन खनिजों में बहुत सारे खनिज हैं जो इंपॉर्टेंट है, जैसे लोहा यानी लौह, कौन कौन सा? लौह, लौह के बाद तांबा, तांबा भी बहुत ज्यादा मात्रा में पाया जाता है, लौह भी यानी लोहा पाया जाता है, कोयला पाया जाता है यहाँ पे, कोयला, और यहाँ पर दोस्तों पेट्रोलियम भी है, पेट्रोलियम। अब आप सोचो पेट्रोल तो निकाला जा सकता है, ठीक है, आदि, लेकिन आप ये बताओ अगर निकाला जा सकता है तो हम निकालते क्यों नहीं है? इसलिए नहीं निकालते हैं क्योंकि जमीन में है तो बहुत ज्यादा, लेकिन इतनी दूर जाने के बाद उसको प्रोसेस करना, मजदूरों को ले जाने के बाद उनको वहाँ रोकना, उनके खाने की व्यवस्था करना, शेल्टर रहने की व्यवस्था करना, उनके कपड़ों की व्यवस्था करना, ठीक है, उनके लिए उनकी सैलरी की व्यवस्था करना और उसके बाद माइनिंग करना, पता नहीं कितने समय के बाद माइनिंग हो पाए, यानी ये बहुत खर्चीला काम है। और जब बहुत खर्चीला होगा तो पैसे बहुत लगेंगे, इससे अच्छा तो हम बाहर से खरीद लें। यानी ऐसे जो खर्चीले काम होते हैं वो हम नहीं करते, हम बाहर से ले लेते हैं। जैसे कपड़ा बुना जाए फिर पहना जाए, एक है पहले कुआँ खोदा जाए फिर पानी पिया जाए, तो इससे अच्छा है पानी बाहर से खरीद के पी लो या किसी से लेके पी लो, ठीक है। प्यास लगेगी तो कुआँ तो थोड़ी ना खोदोगे, पहले पानी की व्यवस्था करोगे, ये तो मर जाएगा आदमी कुआँ खोदते खोदते, तो प्यास तो लगी रहेगी। तो ये स्थितियाँ अलग अलग हैं। तो खनिजों का यहाँ पर निकालना बहुत महँगा काम है, इसीलिए यहाँ पर खनिज क्रिया संभव नहीं है। यानी इनका खनन, इनका खनन संभव नहीं है। क्योंकि, क्यों नहीं संभव है? क्योंकि यह बहुत खर्चीला काम है, बहुत पैसा लगने वाला। आप किसी को यहाँ से लेके जाओ अंटार्कटिका, तो पहली बात तो टेम्परेचर माइनस में है, तो उसको वैसे ही कपड़े दिलाने पड़ेंगे, जूते, लॉन्ग बूट दिलाने पड़ेंगे, रहने के लिए बढ़िया गर्म घर दिलाना पड़ेगा। सब माइनस है टेम्परेचर, जीरो के बाद सब माइनस ही है, यानी बर्फ़ ही बर्फ़ है। अब उसको रहने के लिए, खाने के लिए बहुत व्यवस्थाएँ करनी पड़ेगी, यानी पैसा ही पैसा खर्च होगा। इससे अच्छा बंद कर दो काम, वो ना करो, ना निकालो पेट्रोल, ठीक है, कहीं से ले लेंगे, पेट्रोल टैंक पर जाओ भरवा लो टंकी पे, ठीक है। तो यहाँ पर भारत के अलावा भी, भारत के अलावा भी बहुत सारे ऐसे देश हैं जिन्होंने अपने सेंटर स्थापित किए हैं और उनमें भारत भी है। तो भारत की जो सेंटर हैं, इनका जो पहला अभियान किया गया था वो उन्नीस सौ इक्यासी बयासी में किया गया था। भारत के द्वारा पहला अभियान, पहला अभियान उन्नीस सौ इक्यासी बयासी में स्टार्ट किया गया।
भारत के तीन लगे हैं यहाँ पे, याद रखना तीन लगे हैं। तो जो है शिविर हैं यहाँ पे, और भी देशों के शिविर हैं। यहाँ पर एक जगह हमने आपको बताई थी क्वीन मॉड, क्वीन मॉड क्षेत्र में किया गया। उन्नीस सौ इक्यासी बयासी में कहाँ किया गया? क्वीन मॉड में, क्वीन मॉड क्षेत्र। इस क्षेत्र में पहला अभियान चलाया गया, ठीक है, और इसका नाम दिया गया दक्षिण गंगोत्री। क्या नाम दिया गया इसका? पहला अभियान, पहला अभियान कौन सा था? दक्षिण गंगोत्री, दक्षिण गंगोत्री, ये पहला अभियान था, याद रखना, ये पहला था। इसी में एक दूसरा अभियान चलाया गया दक्षिण गंगोत्री के अलावा भारती, भारती के नाम से चलाया गया, दक्षिण गंगोत्री और भारती। तो ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं, याद रखिएगा, ठीक है। दक्षिण गंगोत्री, भारती और एक और चला गया है मैत्री। एक चीज और याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है। तो ये जो अभियान चलाए जाते हैं ये वैज्ञानिक चलाते हैं, ठीक है। अलग-अलग देशों की सरकार उन वैज्ञानिकों पे अच्छा खासा पैसा खर्च करती है, उनको वहाँ भेजती है, उनके रहने की, खाने की, आने की, जाने की व्यवस्था करती है, उनकी सैलरी की व्यवस्था करती है, उनकी मेडिकल की व्यवस्था करती है। अगर कोई क्षेत्र, कोई साइंटिस्ट गया है तो वो ज़्यादा नहीं, पाँच या छः महीने या चार महीने, जितना भी वो जितने समय के लिए भेजा जाएगा उतने समय वहाँ रहेगा, अपना शोध करेगा और उसके बाद उसको वापस बुला लिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसी चीज़ें जो होती हैं, यहाँ पर अलग-अलग चीज़ें हैं ये, तो थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पर ये सब सेंटर बनाए गए भारत के द्वारा, तीन सेंटर बनाए गए, दक्षिण गंगोत्री, ठीक है, दक्षिण गंगोत्री का नाम दिया गया पहले वाले का नाम, और यहाँ पर और भी कई देशों के शिविर हैं, ठीक है। विश्व का सबसे बड़ा ग्लेशियर यहीं पाया जाता है, विश्व का अंटार्कटिका में विश्व का सबसे बड़ा ग्लेशियर है, इसका नाम है लैम्बर्ट, स्थित है।
दुनिया का सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन सा है? लैम्बर्ट। कहाँ पे है? अंटार्कटिका में है। तो ये सब चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। बहुत ज्यादा बर्फ है, वजन है ये क्षेत्र। साउथ, साउथ पोल जो है, पृथ्वी का साउथ पोल बहुत हैवी वेटेड है, ठीक है, बर्फ जाता है और इसीलिए ये कॉन्टिनेंट शिफ्ट हो रहा है नीचे की ओर, खिसक रहा है, यानी समुद्र के भीतर धंस गया है। तो ऐसे समझ लो समुद्र के भीतर धंस गया ये, तो याद रखेंगे सब चीजें, ठीक है। यहाँ पर ब्रिटिश अंटार्कटिका सर्वेक्षण के द्वारा एक खोज हुई थी, वो भी लिख लेते हैं। कब हुई थी? 1985 में, 1985 में ईस्वी में ब्रिटिश, ब्रिटिश अंटार्कटिका सर्वेक्षण, ब्रिटिश अंटार्कटिका सर्वेक्षण के द्वारा यह खोज की गई थी कि अंटार्कटिका के ऊपर जो ओजोन लेयर है, ओजोन लेयर समताप मंडल की निचली श्रेणी में पाई जाती है, निचले भाग में पाई जाती है। और यह बात खोजी किसने थी? ब्रिटिश अंटार्कटिका सर्वेक्षण ने। कब खोजी थी? 1985 में। क्या खोजा था? खोजा था कि अंटार्कटिका के ऊपर ऊपर वायुमंडल में मौजूद वायुमंडल में मौजूद ओजोन, ओजोन लेयर में होल हुआ है। होल माने छिद्र, छिद्र हो गया है, जिसकी वजह से क्या होगा? अल्ट्रा वायलेट, अल्ट्रा वायलेट को हिंदी में पराबैंगनी किरणें कहते हैं, पराबैंगनी, पराबैंगनी किरणें पृथ्वी पर आएँगी और इन पराबैंगनी किरणों से क्या होगा? अल्ट्रावायलेट से क्या होगा? स्किन डिजीज होगी, यानी त्वचा संबंधी रोग, त्वचा संबंधी रोग होंगे।
जैसे स्किन डिजीजेस जो होती हैं, जैसे वाइट बहुत सारे देखो स्पॉट पड़ जाते हैं लोगों की स्किन पे के ऊपर, रेड दाने पड़ जाते हैं, बहुत सारी बीमारियाँ हो जाती हैं, ब्लड का कैंसर है, स्किन का कैंसर है। तो ऐसी अल्ट्रावायलेट से किसी की आँख के ऊपर अगर अल्ट्रावायलेट पड़ गई तो उसकी आँख चली जाएगी, अंधा हो जाएगा आदमी। यानी ये बहुत ही अल्ट्रावायलेट या यूवी रेज बहुत खतरनाक है। जैसे जो जो लोग चश्मा बनाते हैं, चश्मे देखो अल्ट्रावायलेट का प्रोटेक्शन होता है। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं। जब सूर्य ग्रहण पड़ता है तो डायरेक्ट हमको आँख से सूर्य ग्रहण नहीं देखना चाहिए, उसको रिस्ट्रिक्टेड किया गया है कि आँख के लिए नुकसानदेह है। अगर आपने देखा हो और अल्ट्रावायलेट टकरा गई तो क्या होगा, आँख बेकार हो जाएगी, काम करना बंद कर देगी। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना जाता है। तो यहाँ पर 1985 में ब्रिटिश अंटार्कटिका सर्वेक्षण ने यह खोजा कि अंटार्कटिका के ऊपर जो मौजूद है ओजोन लेयर, उसमें होल हो गया है और ये एक बहुत ही खतरनाक बात है मनुष्य के लिए। क्यों? क्योंकि अगर होल होगा तो ओजोन लेयर में ब्रेकिंग से क्या होगा, ब्रेक होने से यहाँ पर अल्ट्रावायलेट पृथ्वी पर आएँगी और जब अल्ट्रावायलेट पृथ्वी पर आएँगी तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह होगा। ठीक है, तो ये सब चीज़ें याद रखेंगे। तो आज बस इतना ही दोस्तों, ये सब आपने पढ़ लिया अंटार्कटिका कॉन्टिनेंट के बारे में और अब आपके सारे के सारे महाद्वीप हो गए हैं खत्म। ठीक है, तो आज के लिए अब हम यहीं पर विराम लेते हैं और आपसे फिर कभी किसी वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू सो मच।